नमस्कार, आप देख रहे हैं NEXT9NEWS, मैं तुषार आपके साथ। बात करेंगे आज की इस मुद्दे में manish sisodia की। दरअसल manish sisodia को लेकर अब 22 नवंबर को सुनवाई होनी है और जिस दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट में सुनवाई होगी। आपको बता दें, लगातार जिस तरीके से इस वक्त आम आदमी पार्टी पर एक के बाद एक ये जो संकट के बादल मंडरा रहे हैं, ये इतनी जल्दी छटने का नाम नहीं ले रहे हैं। आपको बता दें, दरअसल manish sisodia के केस में भी ऐसा ही कुछ देखने को मिल रहा है। manish sisodia लगभग लगभग 300 दिन होने वाले हैं उनको जेल में बंद रहते हुए, तिहाड़ में बंद रहते हुए। हाई कोर्ट में वो याचिका डालते हैं, अपनी बेल की खारिज हो जाती है। सुप्रीम कोर्ट में याचिका डालते हैं, खारिज हो जाती है। और उसके बाद अब यहाँ पर तीन महीने तक वो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट दोनों में ही अपनी बेल याचिका नहीं डाल सकते हैं, क्योंकि एक प्रावधान होता है कि अगर सुप्रीम कोर्ट यहाँ पर आपकी बेल याचिका को खारिज कर देता है तो अगली याचिका डालने के लिए आपको तीन महीने का समय लेना ही पड़ता है। वो तीन महीने तक आप याचिका नहीं डाल सकते हैं। बहरहाल सुप्रीम कोर्ट ने अपनी टिप्पणी में भी यह कहा था जब उनकी बेल याचिका खारिज की गई थी कि ईडी को छह से आठ महीने का समय दिया गया था कि आप इतने समय के अंदर इस केस को सॉल्व करें, इस मुद्दे को जल्द से जल्द खत्म करें, और इतने में तीन महीने बाद यहां पर manish sisodia फिर से लायबल होंगे अपनी बेल याचिका की डिमांड के लिए। लेकिन आपको बता दें, जिस तरीके से यहां पर याचिकाएं खारिज हुई, उससे कहीं ना कहीं सवाल ये खड़ा हुआ कि क्या सच में अरविंद केजरीवाल और उनकी पार्टी ने कोई घोटाला किया, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने भी अपनी टिप्पणी में, अपने जो फैसला उन्होंने दिया था उसकी टिप्पणी में उन्होंने कहा था कि पैसे का लेन देन तो हुआ है, ये साबित करने में कहीं ना कहीं ईडी जो है कामयाब रही है, लेकिन manish sisodia, संजय सिंह और आम आदमी पार्टी का कैसे रोल है इसको साबित करना भी बाकी है, और उसके लिए उन्होंने यहां पर समय जो है वो दिया था। आपको बता दें, लगातार एक के बाद एक जिस तरीके से हम देख रहे हैं कि इस वक्त आम आदमी पार्टी पर जो गाज गिर रही है वो कहीं ना कहीं चुनावों का दौर चल रहा है, इसलिए भी देखी जा रही है। जिस तरीके से हमें देखने को मिला कि manish sisodia ने दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट से पाँच दिन की मोहलत मांगी थी, वो अपनी पत्नी से मिलना चाहते थे, उसमें भी उन्हें बड़ा झटका लगा और यहाँ पर उन्हें राहत पाँच दिन की नहीं दी गई बल्कि छः घंटे की राहत दी गई। ग्यारह नवंबर को वो सुबह दस बजे से शाम के चार बजे तक अपनी पत्नी से मिलने के लिए तिहाड़ जेल से बाहर आए, आवाज़ गए, अपनी पत्नी से मिले, जिसमें फोटोज़ भी सामने आई कि वो कैसे अपनी पत्नी से मिलते हुए भावुक हुए, गले लगकर रोते हुए दिखाई दे रहे थे। ऐसे में सवाल ये उठता है दर्शकों कि आम आदमी पार्टी जो इस वक्त एक बड़े घोटाले में फंसती नजर आ रही है, क्या इससे चुनावों में आम आदमी पार्टी पर फर्क पड़ेगा? तो आपको बता दें, बिल्कुल यहां फर्क पड़ने वाला है, क्योंकि अब दिल्ली हो या पंजाब हो, दोनों की ही जनताओं में सवाल उठने लगे हैं कि अगर आम आदमी पार्टी ने ऐसा कुछ नहीं किया है, अगर वो साफ है, जिस तरीके से अरविंद केजरीवाल कहते हैं कि वो कट्टर ईमानदार है, तो वो कोर्ट में साबित क्यों नहीं कर पा रहे? सुप्रीम कोर्ट भी क्यों यहां पर उनको बेल नहीं दे रहा है अगर वो साफ सुथरे ईमानदार हैं भी तो?
या अगर अगर ऐसा नहीं हो रहा है तो कहीं ना कहीं दाल में ज़रूर कुछ काला है, और अगर दाल में काला है तो कहीं ना कहीं आम आदमी पार्टी ने घोटाला किया है। इसको लेकर अब दिल्ली की जनता और पंजाब की जनता या फिर बाकी भी राज्यों की जो जनता है उसके बीच में नैरेटिव कहीं ना कहीं सेट होता दिखाई दे रहा है, जो आगे आने वाले लोकसभा चुनावों में आम आदमी पार्टी के लिए एक बड़ा खतरा बन सकता है। और यही ऑपोजिशन का भी कहना है, यही आम आदमी पार्टी का भी कहना है कि हमारे खिलाफ यही रणनीति बनाने की कोशिश के तहत ये पूरा का पूरा केस जो है वो लगाया गया, हमारे नेताओं को जेल में डाला गया ताकि लोगों के बीच हमारी छवि जो है वो पूरे तरीके से बदनाम कर दी जाए। और अब अगला नंबर जिस तरीके से केजरीवाल का लग रहा है उससे तो साफ साफ ये कहा जा रहा है कि अब ये जो आ, मुद्दा है, अब ये जो बात है ये उनकी पार्टी पर आ गई है कि अब पार्टी पर सीधा निशाना किया जा रहा है और अब कहीं ना कहीं पार्टी को खत्म करने के लिए ये सारी हरकतें की जा रही हैं। बहरहाल manish sisodia को यहाँ पर 22 नवंबर को एक बार फिर से दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट में पेश होना होगा। ईडी को लेकर यहाँ पर बातचीत की जाएगी, सीबीआई को लेकर यहाँ पर कई सवाल पूछे जाएंगे, उन्होंने क्या यहाँ पर सबूत इकट्ठे किए, कितनी प्रोग्रेस रिपोर्ट में हुई है। manish sisodia के वकील अभिषेक मनु सिंघवी भी यहाँ पर शामिल होंगे। लेकिन 22 नवंबर को क्या होगा इसको लेकर अभी कुछ कहा नहीं जा सकता, लेकिन इतना जरूर कहा जा रहा है कि कुछ बड़ा होने की संभावना नहीं है। बहरहाल इस आज की इस खबर में महज इतना ही, लेकिन आप इस पूरे मुद्दे पर क्या सोचते हैं, क्या चुनावों में आम आदमी पार्टी को इसका फर्क पड़ेगा या नहीं, नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। जुड़े रहें, देखते रहें NEXT9NEWS। धन्यवाद।